अस्सलाम गाइस, तो कैसे हम सब लोग। आज हम यहाँ पे करने वाले हैं CS302 की मिड टर्म की प्रिपरेशन करेंगे और यहाँ पे हम अपने क्विज़ की प्रिपरेशन करने वाले हैं, ठीक है। जो हमारे एम सी क्यूज़ हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, उनकी हम प्रिपरेशन करेंगे। आपके जितने भी मिड टर्म के अंदर आपके क्विज़ आए हैं ये सारे एम सी क्यूज़ वहाँ से लिए गए हैं जो आपके बार बार रिपीट हो रहे हैं। इसके अलावा जो आपके मिड टर्म के पेपर्स में पहले आते रहे हैं ये वो वाले एम सी क्यूज़ हैं जो बार बार रिपीट होते हैं, क्योंकि ये न्यू बुक नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा रेपिटेशन होती है, बार बार एक ही चीज़ को दोहराया जाता है। तो इससे पहले हमने मिड टर्म की प्रिपरेशन बनाई थी सब्जेक्टिव वाइज और वो लेक्चर वाइज थी। वो चीज़ जो है वो चैनल के ऊपर अपलोड है, वो वाली वीडियो आप उसको जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम सिर्फ एम सी क्यूज़ की प्रिपरेशन करने वाले हैं। तो let's start करते हैं हम अपनी वीडियो को। अगर आपको ये फाइल चाहिए तो आपको ये मिल जाएगी, व्हाट्सअप के ऊपर कॉन्टैक्ट करें, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ये फाइल जो है वही मिल जाएगी। नेक्स्ट आते हैं फर्स्ट एम सी क्यूज़ आते हैं हमारे पास, a dash can not operate without a memory element. यहाँ पे हमारा जो काउंटर होता है ना, ये जब तक हम इसे मेमोरी को कोई एलिमेंट नहीं देते तो इसको हम ऑपरेट ही नहीं कर सकते, ठीक है। सेल को भी कर सकते हैं, यूनिट को भी कर सकते हैं, क्लॉक को भी कर सकते हैं, लेकिन जो काउंटर होता है ना हमारा, इसकी जो एक्सप्लेनेशन है वो आगे आ रही है क्विज़ में। तो इसका जो काउंटर होता है ना, इसको हम यूज़ नहीं कर सकते जब तक इसको हम कोई ना कोई मेमोरी एलिमेंट दे ना दें। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास Boolean algebra is the dash of digital systems. Boolean algebra क्या होती है? हमारे पास अलजबरा आ गया तो वैसे पता चल रहा है कि ये मैथमेटिक्स है, अलजबरा मैथमेटिक्स के अंदर होता है। तो यहाँ पे बूलियन अलजबरा जो है हमारा कि ये मैथमेटिक्स होता है किसी भी डिजिटल सिस्टम का। नेक्स्ट है यहाँ पे हमारे पास, यहाँ पे इनको हम स्किप कर रहे हैं, जो ये बड़े होंगे उनको भी स्किप करेंगे और जो सब्जेक्टिव वाइज होंगे ये आप सब्जेक्टिव वाली वीडियो को जाके देखें, वहाँ पे एक्सप्लेनेशन के साथ जो है ये वहाँ पे बताएं, क्योंकि यहाँ पे आपको कोई समझ नहीं आएगी इनकी। यहाँ पे हमारे पास आता है in look ahead circuits P stands for, ठीक है। जो हमारा सर्किट पी है ना, ये किस चीज़ के लिए स्टैंड करता है? ये हमारा कैरी प्रोपोगेट, ठीक है, प्रोपोगेट को कैरी करने के लिए ये स्टैंड किया होता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास the O L M C can be configure to provide a feedback input signal to the AND gate array. यहाँ पे हमारे पास वो कह रहा है कि ओ एल एम सी को इसलिए कॉन्फ़िगर किया गया है ताकि हम अपने फीडबैक हम अपने दे सकें इनपुट सिग्नल का अपने एंड गेट को, ठीक है। तो अब इसमें क्या पॉसिबिलिटी हो, कितनी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं? अब इसके अंदर तीन पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास the problem of excessive delay caused by carry propagation can be reduced by a dash circuit, ठीक है। अब हमारी जो एक्सेसिव डिले है, यानी कि जब हमारी कोई भी प्रॉब्लम जो डिले हो जाए, यानी कि देर से देर तक होती जाए, तो अब इस प्रोपोगेशन को हम किस तरीके से रिड्यूस कैसे कर सकते हैं? तो जब हम कैरी लुक अहेड, जब हम अपनी आगे की तरफ देख रहे हैं, आगे के सर्किट की तरफ अगर हम देखेंगे ना, then हमारी जो डिले की प्रॉब्लम है ये हमारे पास सॉल्व हो जाएगी।
नेक्स्ट आते हैं हमारे पास half adder logic circuits contain dash XOR gates. अब जो हमारा हाफ एडर लॉजिक सर्किट है ये हमारा सिर्फ एक XOR gate को कंटेन करता है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने मैथमेटिक्स हमारे पास एक लाया कि dash is example of commutative law of multiplication. अब हमने कम्युनिकेटिव, ये हमने काफ़ी बार पढ़े हैं, मैट्रिक्स में पढ़े हुए हैं, मिडिल में पढ़े हुए हैं। तो कम्युनिकेटिव लॉ क्या होता है, जिसमें सिर्फ दो होते हैं, विदाउट ब्रैकेट्स होते हैं, A B is equal to B A, ठीक है। या हम दो को तीन के साथ मल्टीप्लाई करें तो वही रिजल्ट आएगा, तीन को दो के साथ करें तभी वही रिजल्ट आएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास multiplexer can be interpreted as. हमारे जो मल्टीप्लेक्सर होते हैं ना वो किस तरीके से इंटरप्रेट होते हैं, वो मैनी टू वन, ठीक है, मैनी टू वन के साथ वो इंटरप्रेट हो रहे होते हैं। नेक्स्ट अब हमारे पास यहाँ पे आ रहा है कि ये वैल्यू लिखी हुई है, इन ये वैल्यू लिखी है G A L I six V eight. Each product term is implemented using a thirty two bit input gate and. अच्छा, अब ये रट्टा लगाने वाली चीज़ है, इनमें कुछ भी कंसेप्ट नहीं है। ये अब ऐसे कर लेंगे ये वैल्यूज़ को असाइन किया गया है। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास the sum term in standard P O S form are called, ठीक है। जब हमारा जो सम है वो पी ओ एस स्टैंडर्ड की फॉर्म में होगा तो हम इसको क्या चीज़ बोलेंगे, then इसको हम कहेंगे मैक्स टर्म्स, मैक्स टर्म्स इसको हम बोल रहे होते हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास the standard sum term is equal to zero for only one combination of values. हमारा जो स्टैंडर्ड का सम होता है ना वो ज़ीरो के इक्वल तब होता है कि जब हमारी एक कम्बिनेशन जो है वो लिटरल वैल्यूज़ होगी, ठीक है। अब यहाँ पे हमने बताना है कि जो बूलियन एक्सप्रेशन के अंदर ए प्लस बी सी किस चीज़ के इक्वल होगा, ठीक है। तो ए प्लस बी सी होगा हमारे पास ए प्लस बी के और ए प्लस सी के। अगर अब इनको मल्टीपल करते हैं तो दोबारा से यही वाला रिजल्ट हमारे पास आ जाएगा। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास the Boolean expression A plus B, next हमारे पास उसके ऊपर ये अपोस्ट्रोफी है प्लस सी इज, तो ये एक सम टर्म है हमारे पास। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे dash function tables are required to represent input output combination of each segment in seven segment display. अब जब सेवन सेगमेंट डिस्प्ले आ गया है तो इसमें क्या चीज़ होगा कि सेवन ही फंक्शन टेबल्स जो हैं वो हमें रिक्वायर होते हैं जब भी हमने इनपुट कम्बिनेशन को हमने जो है वो रिप्रेजेंट करना होता है। हमारे पास डेसिमल वैल्यू लिखी हुई है twenty is equivalent to binary value. अब इसको हमने बाइनरी वैल्यू में कन्वर्ट करना है तो ये आप सब्जेक्टिव वाली वीडियो को में देखें, वहाँ पे सारा कुछ एक्सप्लेन है इसको किस तरीके से करना है। वैसे अगर आप इसकी वैल्यू को देखना चाहते हैं तो टेन वन हंड्रेड जो है इसकी बाइनरी वैल्यू होगी। हमारे पास है जो decimal system number base is base ten number system, ठीक है। हमारी जो डेसिमल वैल्यू होती है वो हमारी टेन नंबर सिस्टम की वैल्यू होती है। जैसे बाइनरी टू नंबर की होती है, इस तरीके से डेसिमल जो है वो टेन नंबर की होती है।
नेक्स्ट आते हैं हमारे पास not gate is also known as. Not gate को हम क्या चीज़ बोलते हैं, इन्वर्टर सर्किट बोल रहे होते हैं हम। नेक्स्ट है हमारे पास हमारे पास जो सर्कुलर लिंक लिस्ट होती है ये हमेशा zero null pointer in a node, ठीक है, इसके इसकी नोड के अंदर सिर्फ नल पॉइंटर होता है। जो हमारी सर्कुलर लिंक लिस्ट होती है ये काफ़ी तरह की लिस्ट है, इसमें डबली लिंक होती है, सिंगली लिंक्ड होती है, लिंक्ड लिस्ट होती है। तो जो हमारी सिंपल सर्कुलर लिंक लिस्ट होती है इसमें सिर्फ इसकी नोड के अंदर सिर्फ एक नल पॉइंटर होता है। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास linked list use dash to store variables. अब लिंक लिस्ट यही वाली की बात हो रही है कि जो हमारे पास लिंक लिस्ट होती है ये अपने डाटा को स्टोर करने के लिए वेरिएबल को यूज़ कर रही होती है। टू सर्च एन एलिमेंट, जब हम अपने एलिमेंट को सर्च करते हैं which method of the list research the entire list from beginning to end. जब हम अपने एलिमेंट को सर्च कर रहे होते हैं तो हमारी जो लिस्ट सर्चेज होती हैं इसमें जो सारी की सारी लिस्ट होती है वो किस चीज़ से एंड हो रही होती है, वो फाइंड, ठीक है, फाइंड, और इस तरीके से हम ब्रैकेट को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास if we do not have to move too much in the list then use of which one type of list is not necessary. जब इसमें अब क्या होता है कि जब हमारे पास मूव होने के लिए इतना कुछ नहीं होता लिस्ट के अंदर, ठीक है, मूव करने के लिए हमारे पास लिस्ट नहीं होती, तब हम क्या करते हैं कि हम एक लिस्ट की टाइप को यूज़ कर रहे होते हैं जो कि नेसेसरी नहीं होती, ठीक है, जो कि इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती हमारे ट्री के अंदर, तो उस लिस्ट को हम बोल रहे होते हैं सर्कुलर लिंक्ड लिस्ट। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास set method of class list class is use to. हमारे पास जो सेट का मेथड होता है हमारी लिस्ट क्लास के अंदर वो हमारी set the value of null nodes, ठीक है, वो हमारी नल नोड्स की वैल्यू को सेट करता है। Head node pointer always points to the dash of the link list. Head node pointer जो होते हैं हमारे पास वो हमेशा पॉइंट करते हैं हमारी फर्स्ट नोड को किसी भी लिंक लिस्ट की, किसी भी लिंक लिस्ट की फर्स्ट नोड को वो पॉइंट कर रहे होते हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास there is no such node whose next field is null. हमारे पास ऐसी कोई भी नोड नहीं होती जिसकी जो फील्ड है वो नल हो, ठीक है, खाली हो। तो यहाँ पे हमारे पास वो अदर जो सपोर्ट करते हैं स्टेटमेंट वो हमारे पास होती है सर्कुलर लिंक लिस्ट, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास which of the following is not one heap step method in list implementation using array, ठीक है। हमारे एरे के अंदर जो हमारी वन स्टेप मेथड होता है ये इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए किस चीज़ को हम यूज़ कर रहे होते हैं, हम इसको यूज़ कर रहे होते हैं फाइंड और ये डबल ब्रैकेट्स को। नेक्स्ट है हमारे पास first element of an int array can be manipulated by using the index zero, ठीक है। अब हमारे एरे का जो फर्स्ट एलिमेंट होता है उसको मैनिपुलेट करना है तो उसका जो इंडेक्स है वो जीरो होता है। किस तरीके से लिखेंगे इंट और इसके बाद हम बड़ी ब्रैकेट्स को लिखेंगे और जीरो और बाद में हम सेमी कॉलन लिखा देंगे, ठीक है। तो ये हमारा बन जाएगा फर्स्ट एलिमेंट जिसका इंडेक्स जीरो होगा।
हमारे एरे के अंदर जो अगर हमने पांच एलिमेंट्स बनाए हैं ना, तो उनके जो इंडेक्सेस होंगे वो चार होंगे, ठीक है, क्योंकि हमारे जो इंडेक्स है वो ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा होता है, एलिमेंट्स वन से स्टार्ट होता है। नेक्स्ट हमारे पास software solution is said to be efficient if it solve the problem. एक सॉफ्टवेयर सोल्यूशन जो होता है इसको हम इफिशिएंट बोलते हैं अगर ये अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर ले with in the resources constraints, अपने ही रिसोर्सेज से, ठीक है। अगर वो अपने ही रिसोर्सेज से सॉल्व कर लेता है देन हम इसको कह रहे हैं कि ये सॉफ्टवेयर सोल्यूशन है और ये एफिशिएंट है। तो गाइस यहाँ तक थी हमारी वीडियो जहाँ पे हमने कवर किया अपने इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को प्रेस करें और कमेंट में लाजमी बताइएगा। And thank you and thank you very much.